दो हफ्तों की तेजी अब पूरी तरह से मंदी में बदलती हुई नजर आई और आज मार्केट पूरी की तरह से धराशायी होता हुआ सेंसेक्स उनतालीस हज़ार सात सौ अड़सठ के पास लगभग 1000 पॉइंट से ज़्यादा की गिरावट और साथ ही निफ्टी छः ग्यारह हज़ार छः सौ अस्सी के पास 290 पॉइंट नीचे, जो कि पूरे तीन हफ्ते की देखें तो सबसे बड़ी गिरावट के साथ यहाँ पर बंद होता हुआ मार्केट नजर आया। बैंक निफ्टी भी करीब 800 पॉइंट नीचे 23,000 के हालाँकि ऊपर रहा, लेकिन फिलहाल 800 पॉइंट से ज़्यादा की बड़ी गिरावट यहाँ पर नजर आई। ओवरऑल सेक्टर स्पेसिफिक में आज बात करें तो एडवांस डिक्लाइन रेशियो भी इस फिलहाल तीन सौ चौंसठ शेयर ही रहे जो कि पॉजिटिव रहे और लगभग बारह सौ चौहत्तर शेयर एनएसई के गिरावट के साथ बंद होते हुए नजर आए। पूरे पैक में आज टॉप गेनर की बात करें तो निफ्टी में सिर्फ चार ऐसे स्टॉक रहे जो टॉप गेनर में शामिल हो पाए, वो भी मामूली बढ़त के साथ। पहला है Asian Paint, JSW Steel, Hero MotoCorp और कोल इंडिया। इनके अलावा कोई भी स्टॉक्स पॉजिटिव क्लोज नहीं कर पाया और ओवरऑल मार्केट में गिरावट ज़बरदस्त देखने को मिली। फिलहाल एडवांस डिक्लाइन रेशियो पिछले तीन दिनों से ये शो कर रहा था कि मार्केट यहाँ पर ओवरबॉट है और एक गिरावट यहाँ पर आ सकती है। मैंने पहले भी आप लोगों को बताया था और मॉर्निंग में भी आज बताया था। अब बात करें टॉप लूज़र की, तो जैसा मैंने बताया कि निफ्टी में सिर्फ चार स्टॉक ही पॉजिटिव रहे और बाकी सब लूज़र ही रहे, लेकिन लूज़र साइड पे गिरावट पाँच प्रतिशत से लेकर साढ़े तीन प्रतिशत तक बनी रही। ओवरऑल सबसे पहले बजाज फाइनेंस जिसमें कि पाँच परसेंट की गिरावट रही, साथ ही टेक महिंद्रा यानी आईटी के पूरे काउंटर, हालाँकि यहाँ पर टीसीएस और इन्फोसिस के रिजल्ट अच्छे जरूर आए लेकिन मार्केट उनको संभाल नहीं पाया और उसके बावजूद भी मार्केट में बड़ी गिरावट रही। टेक महिंद्रा साढ़े चार प्रतिशत नीचे, IndusInd bank, ICICI bank, SBI और रिलायंस ये ऐसे काउंटर रहे जो कि साढ़े तीन प्रतिशत से ज़्यादा गिरावट के साथ बंद होते हुए नजर आए। ओवरऑल पूरे मार्केट में अभी सेलिंग यहाँ पर जारी है और अभी फिलहाल पॉजिटिव सेंटीमेंट यहाँ पर कोई बनता हुआ नजर नहीं आ रहा।